Hello and welcome to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे Kepler's second law of planetary motion. Kepler second law क्या होता है planetary motion के लिए, वो हम डिस्कस करेंगे। मैंने पहले आपको बताया था कि ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या होता है एंगुलर मोमेंटम का, उसमें हमने पढ़ा उसमें हमने पढ़ा था कि जो एंगुलर मोमेंटम होता है एल, वो होता है two M D A by D T, या पिछली वीडियो देख लेना, ठीक है। D A by D T इसके इक्वल होता है। यहाँ से ही अगर इस टू एम को इधर नीचे लाया जाए एल के, टू एम यहाँ से तो कट जाएगा ना, यहाँ से कट जाएगा, तो यहाँ से ये हटा, यहाँ नीचे आ गया, बीच में इक्वल टू, तो यही तो लिखा हुआ है, यहाँ पे यही आया और सॉरी यहाँ पे यही आया D A by D T is equal to L upon two M, हमें इतना पता है। अब सेकंड लॉ planetary motion का क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। तो चलो मैं आपको बता दूं कि जब भी एक कोई प्लेनेट जो है वो सन के अराउंड एलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव करता है, एलिप्टिकल ऑर्बिट वो सर्कुलर नहीं, इस तरह का होता है एलिप्टिकल ऑर्बिट, ठीक है। एक्सेलरेशन रेडियल रहती है उसकी, ये बात अलग है, लेकिन <coughs> सॉरी वो एक एलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव करता है सन के अराउंड, और उसका जो फोकस होता है सन जो है, सन उस एलिप्स के एक फोकस पे वहाँ पे वो खुद भी सन भी वहीं पे होगा। सन जो है वो एलिप्स के एक फोकस पे होगा और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो सन और प्लेनेट के बीच में वो एक्ट करेगी किसके along, along the line joining the planet with the sun. जहाँ पे प्लेनेट सन को ज्वाइन कर रहा है ना, उस लाइन के अलोंग वो प्लेनेट हमेशा उसकी तरफ एक्ट करेगा, एक ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करेगी प्लेनेट के बीच में। और दूसरी कौन सी चीज़ बताई, दूसरा तो सन है ना, जिसके अराउंड वो प्लेनेट रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। तो अगर वो उसके अराउंड मूव करता है तो एलिप्टिकल ऑर्बिट में भी है, तो सन और जो एलिप्स है उसके बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स जो होगी वो एक्ट करेगी, बट अलोंग द लाइन जो कि प्लेनेट और सन को जोड़ती है। इसका मतलब कि फोर्स जो है वो रेडियल है और एंगुलर कंपोनेंट जो फोर्स का है वो हमेशा यहाँ पे ज़ीरो है। एंगुलर कंपोनेंट कितना है, ज़ीरो। अच्छा, इसके साथ साथ हमें ये भी पता है कि जब इसको आप डेरिवेटिव लेते हो D L by D T, हम्म, ये कब पढ़ा था, ये तब पढ़ा था जब हमने रिलेशनशिप पढ़ा था between the torque and the angular momentum. हम्म, तो इसमें क्या होता है टॉर्क और एंगुलर मोमेंटम में रिलेशन, कि ये थी टॉर्क, तो D L by D T is equal to ये टाउ, टाउ को क्या कहा जाता है, टॉर्क, ठीक है, ये रिलेशन था। अब यहाँ से आप इसको ध्यान से देखें तो अगर टाउ ज़ीरो हो जाता है, इसका मतलब एल का डेरिवेटिव ज़ीरो, तो किसी का भी डेरिवेटिव ज़ीरो होने का मतलब क्या होता है कि वो खुद चीज़ कांस्टेंट है जिसका डेरिवेटिव ज़ीरो है, है ना, कांस्टेंट का डेरिवेटिव ज़ीरो होता है।
तो D L by D T जो है वो टाउ हो गया। तो D L by D T tau, यानी कि एल अगर टाउ ज़ीरो है तो एल कांस्टेंट होगा। ये पता चला आपको यहाँ से? तो यही चीज़ लिखी हुई है, अगर टाउ ज़ीरो है which gives L constant. Hence from the above equation, ये जो ऊपर हमने अभी पढ़ी ये वाली equation D A by D T L upon two M, L तो कांस्टेंट रहा, टू एम तो ऑलरेडी कांस्टेंट था, तो अब इसकी एरियल जो velocity D A by D T है ये टोटल कांस्टेंट बन गया। तो एरियल वेलोसिटी क्या हुई? कांस्टेंट, जो कि केपलर का सेकंड लॉ planetary motion के लिए है कि एरियल वेलोसिटी इसकी कांस्टेंट रहती है। ये पता चला? ओके, अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या होती है graphical significance, sorry geometrical significance क्या है एंगुलर मोमेंटम की, वो मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे अगर इसकी हम बात करें, ये यहाँ पे देखिए कि एंगुलर मोमेंटम जो पार्टिकल का है किसी भी पॉइंट के अलावा, आप किसी भी पॉइंट के अबाउट देख लीजिए, वो हमेशा इक्वल होता है ट्वाइस डबल, यानी कि the product of its mass and areal velocity, M V, P is equal to M V पड़ा हुआ है ना, बस वही एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो भी ट्वाइस ऑफ एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो ट्वाइस होता है, twice the product of mass and velocity, areal velocity. लेकिन जो एंगुलर वो एंगुलर सॉरी लीनियर मोमेंटम था वो P is equal to M V था, मास इंटू वेलोसिटी। लेकिन जो एंगुलर मोमेंटम है इसे हम बोलते हैं कि एंगुलर मोमेंटम किसी भी पार्टिकल का जो है किसी भी पॉइंट के अलोंग वो इक्वल होगा twice the product of mass and areal velocity. ठीक है, ये ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेंस है एंगुलर मोमेंटम की टू डायमेंशनल मोशन के लिए, ये पता चला। अब आगे बताता हूँ। देखो equilibrium क्या होता है रिजिड बॉडीज़ के लिए। रिजिड बॉडी मैंने बताया था वो सॉलिड होती है, ठीक है। तो रिजिड बॉडी को आप ये कह सकते हो ये equilibrium में है अगर जो नेट एक्सटर्नल फोर्स या आप टॉर्क कह लीजिए जो उसके ऊपर एक्ट कर रही है ना, वो इसका इसकी जो स्टेट है बॉडी की, बॉडी अगर रोटेशनल स्टेट में है या ट्रांसलेशनल स्टेट में है, जिस भी स्टेट में है, वो उसको चेंज नहीं कर पाता, वो फोर्स चेंज नहीं कर पाती, वो जो टॉर्क एक्ट कर रही है वो उसको चेंज नहीं कर पाती रिजिड बॉडी को, ठीक है। वो equilibrium स्टेट में है तो चेंज नहीं कर पाती, तो वो बॉडी equilibrium स्टेट में रहेगी। जब नेट एक्सटर्नल फोर्स या टॉर्क जो है वो उसके ऊपर जो एक्ट कर रही है वो उसे चेंज नहीं कर सकती, रोटेशनल मोशन हो चाहे ट्रांसलेशनरी मोशन हो चाहे ट्रांसलेटरी मोशन हो, तो उसकी बॉडी की स्टेट को चेंज नहीं कर सकेगी। तो ये था equilibrium रिजिड बॉडीज़ के लिए, ठीक है। अच्छा, इसके लिए first कंडीशन क्या होती है equilibrium के लिए? पहली कंडीशन ये है कि रिजिड बॉडी को आप ट्रांसलेशनल equilibrium कब कहोगे? अगर ये रेस्ट में रहे या मोशन में रहे, अपनी कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ रहे मोशन में, ठीक है। अगर ये या तो रेस्ट में ही रहे, मूव करे तो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ करे। मान लीजिए कि एक्सटर्नल फोर्स जो है वो net external force F E X T वो फोर्स है, ठीक है, जो कि रिजिड बॉडी के ऊपर एक्ट कर रही है। यहाँ से आप देख लेना, जो कि रिजिड बॉडी के ऊपर एक्ट कर रही है, ठीक है। उस बॉडी की वेलोसिटी v मान लीजिए, v उसकी वेलोसिटी है। अब Newton second law of motion के अकॉर्डिंग देखोगे तो नेट फोर्स जो होती है वो rate of change of momentum of the body होती है, ये तो हमने पढ़ा हुआ है। Rate of change of momentum मतलब वैसे तो होता है ना F is equal to M A, तो एम ए, ए क्या चीज़ होती है, D V by D T, तो बस डी वी भी आ गया, एम को आप अंतर ले लीजिए तो बन जाएगा D M V by D T, तो एम वी तो पी होता है, इसलिए D P by D T ये आया external force D P by D T, ठीक है। बॉडी जो है वो ट्रांसलेशनल equilibrium हो गई अगर यही फोर्स ज़ीरो के इक्वल हो गई, एक्सटर्नल फोर्स जो है वो ज़ीरो के इक्वल हो गई, ठीक है, ट्रांसलेशनल equilibrium के लिए। तो एफ एक्सटर्नल, तो एफ एक्सटर्नल की D P by D T है, तो D P by D T जो है वो भी ज़ीरो हो गई ना, वो भी ज़ीरो हो गई, यहाँ पे ज़ीरो हो गई। पी इसका मतलब कांस्टेंट, क्यों? क्योंकि अगर उसका पी का डेरिवेटिव ही ज़ीरो है तो वो खुद तो कांस्टेंट होगा, तभी डेरिवेटिव ज़ीरो हुआ। तो पी अगर कांस्टेंट है तो वी तो कांस्टेंट होगा ही, क्योंकि P is equal to M V, M constant already होता ही है, तो वी भी कांस्टेंट होगा ना, तो वी भी कांस्टेंट होगा। यहाँ से ये आपको, सॉरी, ये आपको पता चल गया कि वी कांस्टेंट होगा। जब first condition की बात करोगे equilibrium की रिजिड बॉडी के लिए, रिजिड बॉडी के लिए first condition equilibrium के लिए आप बात कर रहे हो, तो इस तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि रिजिड बॉडी जो है इसको हम कहेंगे ट्रांसलेशनरी equilibrium में है, लेकिन कब कहेंगे, अगर जो नेट एक्सटर्नल फोर्स है ना वो एक्सटर्नल फोर्सेस जितनी भी उस पर बॉडी पे हैं वो ज़ीरो है, जितने भी एक्सटर्नल फोर्सेस हैं उनका जो अगर आप वेक्टर सम ले लोगे वो ज़ीरो होगा, ठीक है। रिजिड बॉडी कभी भी आप कह लीजिए कि इस ट्रांसलेशनरी equilibrium में तब होगी अगर जो नेट एक्सटर्नल फोर्स है या फिर उस एक्सटर्नल फोर्सेस जितनी भी लग रही हैं उनका सबका अगर वेक्टर सम ले लो तो वो अगर ज़ीरो के इक्वल है तो बॉडी रिजिड बॉडी क्या है वो ट्रांसलेशनल equilibrium में है। इतना पता चला? तो चलो आगे मैं और बताता हूँ कि सेकंड कंडीशन क्या है equilibrium के लिए, बस इतना ही पढ़ेंगे आज। सेकंड condition equilibrium के लिए ये हमारा लास्ट टॉपिक है, तो चलो डिस्कस करते हैं। देखो रिजिड बॉडी कोई भी हो उसको आप रोटेशनली equilibrium में कहोगे अगर जो बॉडी है ना ये रोटेट या अपने जो कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी के साथ जो रोटेट कर रही है वो रोटेट ना करे, ठीक है। बॉडी अगर रोटेट नहीं कर रही या फिर अगर रोटेट कर भी रही है तो एंगुलर वेलोसिटी के साथ कर रही है, कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी के साथ, वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही, ठीक है, वेरिएबल वेलोसिटी नहीं है, वो कांस्टेंट वेलोसिटी है, एक जगह ही है, मतलब सेम ही है वेलोसिटी, ठीक है। तो उसके साथ अगर मूव कर रही है तो वो रिजिड बॉडी को हम बोलेंगे वो रोटेशनल equilibrium में है, ठीक है। कंडीशन सेकंड इसकी ये आ गई। मान लीजिए कि tau E X T, tau E X T जो है वो नेट एक्सटर्नल टॉर्क है जो कि रिजिड बॉडी के ऊपर एक्ट कर रही है।
तो तब जो नेट एक्सटर्नल टॉर्क होगी ना, जो उसके बॉडी के ऊपर एक्ट कर रही होगी, वो tau external is D L by D T होगी। D L by D T, L क्या होता है, एल होता है एंगुलर मोमेंटम, तो D L by D T के इक्वल हो जाएगी क्या, टाउ एक्सटर्नल। ये तो हमें रिलेशन वैसे वो भी बताता है ना, टॉर्क और एंगुलर मोमेंटम के बीच में रिलेशन क्या, D L by D T equal to tau. तो D L by D T equal to tau होने से यहाँ पे जो एक्सटर्नल टाउ, जो एक्सटर्नल टॉर्क है वो इक्वल हो जाएगा D L by D T के, ठीक है। बॉडी ट्रांसलेशनरी equilibrium में होती है, हमें पता है कि जब टाउ जीरो हो जाता है तो टाउ को एक्सटर्नल को जीरो ले लो, तो D L by D T zero, D L by D T zero, तो एल कांस्टेंट। ऐसा क्यों? क्योंकि जब भी किसी का डेरिवेटिव जीरो होता है वो कांस्टेंट होता है, ये तो मैंने कई बार बता दिया आपको, ठीक है। Which is the second condition for the equilibrium of the rigid body. Rigid body के लिए सेकंड कंडीशन है equilibrium की, यही है एल कांस्टेंट, और ये सेकंड कंडीशन है इसकी, ठीक है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो रिजिड बॉडी है उसको आप रोटेशनली equilibrium में कहोगे अगर नेट एक्सटर्नल टॉर्क जो है उसके ऊपर, या फिर उसका आप एक्सटर्नल टॉर्क का वेक्टर सम कह लीजिए जो उसके ऊपर एक्ट कर रही है बॉडी के ऊपर, वो ज़ीरो है, ठीक है। तो ये पता चला। आज कुछ ये छोटे छोटे टॉपिक्स थे, I hope कि आपको समझ आ गए होंगे। ओके, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको और भी काफ़ी चीज़ें बताऊंगा। Okay, bye.